आज हम दिखाने वाले हैं आपको फोटो कॉपी मशीन kyocera, जो खुद मैं यूज़ करता हूँ और तीन साल से यूज़ कर रहा हूँ। बहुत अच्छी मशीन है। मैंने सोचा कि आपको दिखाऊं, अगर ये आप ये काम कर रहे हैं किसी printer से या उससे तो आप नुकसान उठा रहे हैं तो आप भी ये मशीन लीजिए, और अगर अभी तक नहीं ली है तो इसको लीजिए। और यदि कोई नया काम शुरू करने जा रहे हैं आप या कोई नया काम करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी मशीन रहेगी ये। तो मैंने सोचा आपको दिखा लेता हूँ। तो ये है वो मशीन, देख लीजिए, ये है वो मशीन kyocera, बहुत ही अच्छी मशीन है। ये हमारी फोटो कॉपी मशीन है जो kyocera m2040 है। आप देख रहे होंगे, इस मशीन से आप चर्चित होंगे। कहीं भी आप जाते होंगे फ़ोटो वोटो कॉपी कराने तो ज़्यादातर यही मशीन आपको मिल, मिलती होगी ज़्यादातर, क्योंकि ये बहुत ही फेमस मशीन है, बहुत अच्छी मशीन है। इसमें कॉपी वगैरह आसानी से हो जाती है। बड़ी मशीन के लगभग थोड़े बहुत फीचर्स इसमें हैं, इसलिए ये सक्सेस है। इसमें आप डुप्लेक्स कर सकते हो, ऊपर से डाल के दोनों साइड प्रिंट कर देता है, ठीक है। यहाँ से सिंगल साइड प्रिंट होता है, यहाँ से आप सिंगल साइड प्रिंट कर लेते हैं। और इसमें पेपर डालने की जगह यहाँ से है, यहाँ से हम इसमें पेपर डाल देते हैं। बाकी मशीन अगर कभी कभार पेपर फंस जाता है तो इसको ओपन करके ये बटन दबा के इसका पूरा सामान अंदर का जो पुर्जे पुर्जे हैं निकाल के और इसमें दोबारा से हम इसको लगा के और मशीन को रेडी कर लेते हैं। मशीन रेडी यहाँ से हो जाती है, ऑन हो चुकी है। यहाँ हम पेपर रखेंगे, इसमें सिर्फ लीगल पेपर तक ही यूज़ कर सकते हैं, लीगल से ज़्यादा नहीं, ए फोर और लीगल, बस ये दो पेपर साइज इसमें यूज़ हो सकते हैं, ठीक है। और ऊपर से ऐसे डालेंगे, ये पेपर यहीं से ले लेगा। स्टार्ट बटन दबाएंगे, ये पेपर ले लिया इसने और ये यहाँ निकाल दिया और यहाँ से फोटोकॉपी आ गई। ये देखिए, हमने ब्लैंक पेपर डाला था इसलिए ब्लैंक पेपर ही निकला है फोटोकॉपी होके। इसमें हम सिंगल साइड और डुप्लेक्स दोनों ही कर सकते हैं। अब चलिए इस मशीन के पीछे का हिस्सा दिखाते हैं आप। तो ये है इस मशीन के पीछे का हिस्सा। यहाँ पे आपका यूएसबी केबल लगती है जो कि printer से, कंप्यूटर से आपके कनेक्ट हो जाती है, बहुत ही आसानी से प्रिंट निकलता है। और ये है इसका पीछे का हिस्सा। पेपर अगर कभी यहाँ जाम पीछे अगर आगे पेपर ना हो, यहाँ पेपर हो तो यहाँ से आप पेपर निकाल सकते हैं। यहाँ पे पेपर आ जाएगा आपका, खींच लेना है धीरे धीरे दोनों साइड से पकड़ कर, ठीक है। और ये एक कवर लगा हुआ है पीछे से पेपर देखने के लिए, पीछे आपका फंसा है कहाँ पे है पेपर। तो उसमें मेंटेनेंस बहुत ही कम है, ना के बराबर मेंटेनेंस। बहुत ज़्यादा अगर कोई बहुत ज़्यादा ख़राबी हो जाएगी, वोल्टेज ज़्यादा आ जाएगा या प्लेट फूक जाएगी या बहुत ज़्यादा कोई यूनिट इसकी ख़राब हो जाएगी, तीन हज़ार चार चार हज़ार से ऊपर का खर्चा नहीं आना है, चार साल तक नहीं आना है, इससे ज़्यादा का खर्चा नहीं आना है। और छोटा मोटा खर्चा है बस इसका तीन सौ रुपये सर्विस चार्ज जो भी बंदा ले जाएगा, दो ढाई सौ, तीन सौ आपके एरिया में जो भी लगता हो, साढ़े तीन सौ, चार सौ तक चला जाता है, ठीक है। और थोड़ी मोड़ी सर्विस तो अगर आप दो साल इसको रख लोगे तो इसमें इतना कुछ काम ही नहीं है, इतने पार्ट ही नहीं है कि आपको हर वक्त इंजीनियर की ही ज़रूरत पड़े। ये आसानी से आप हैंडल कर सकते हो, आसानी से आप पेपर निकाल सकते हो। पेपर जैम हो जाता है तो कोई बहुत ज़्यादा खटपट करने की ज़रूरत नहीं, बहुत आसानी से निकल जाता है। अगर दो चार पाँच बार आप इंजीनियर को रिफिल करते देख लोगे, वो आपको समझा देगा, तो आप भी आसानी से रिफिल कर सकते हो। खाली पाउडर लेके आपको रख लेना है और आसानी से घर में आप, मतलब घर में नहीं, शॉप में, घर वालों के लिए मशीन ये नहीं है। लोग हवा बना देते हैं, इतने का प्रिंटर ले लो, घर में ले लो, घर वालों के लिए मशीन नहीं है ये, कमर्शियल मशीन ही है। दुकान वाले ही यूज़ कर रहे हैं इसको, दुकान वालों के लिए ही बनी है। इसको आप आसानी से रिफिल कर सकते हो अपने घर में। इसका एक पाउडर आता है, मैं चलिए मैं आपको पाउडर भी दिखा देता हूँ, मेरे पास खुला हुआ रखा है। ये है वो पाउडर, दिख रहा होगा आपको। हम्म, ये है वो पाउडर। तो कुछ इस तरह का वो पाउडर आता है, पूरा पैक होता है। मेरा यूज़ किया हुआ रखा है आधा, तो यूज़ किया हुआ रखा है, तो जो कि मैंने इसमें आधा डाला था। एक पैकेट आता है आधा किलो का, जो इसमें आप आधा थोड़े से आधे से थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं और थोड़ा सा आप बचा के रख सकते हैं, जिससे कि अगर ये जो आधा ख़त्म हो जाए आपका, तो जैसे ही ये ख़त्म हो तो होता क्या है कि अचानक से अगर आपके पास स्टॉक में नहीं होगा तो वो फिर आपका काम रुक जाएगा। फिर दो दिन चार दिन अगर आपके घर से मार्केट दूर है या स्टॉक नहीं मिलता है, कोई डीलर नहीं है पास में, तो आप दो तीन चार दिन जितने भी दिन में एक बार मार्केट जाते होंगे, हफ्ते दस दिन पंद्रह एक महीने में जितने भी दिन में आप मार्केट जाते होंगे, तो उतने टाइम तक ये आपका लॉस ही चला जाएगा। तो इससे अच्छा है कि इसमें आधे से ज़्यादा आप रिफिल कर लें। इससे पूरे पैकेट एक बार में रिफिल नहीं होता, ये भी एक कारण है इसका। एक बार रिफिल नहीं होता, थोड़ा सा बच ही जाता है जो आपका हफ्ते दस दिन चल सकता है। हफ्ते दस दिन वो काम के ऊपर डिपेंड करता है, अचानक से आपके पास कई ज़्यादा काम आ गया तो दो तीन दिन में ही ख़त्म हो सकता है। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा बेनिफिट होगा कि आपको हफ्ते दस दिन का टाइम मिल जाएगा, तो आप इसको स्टॉक को ला सकते हैं दोबारा से इसके पाउडर का और रख सकते हैं। या फिर आप एक काम ये भी कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं मिलता है मेरे इधर तो ये kyocera का एम बीस चालीस का टोनर पाँच सौ रुपये का पैकेट मिलता है। बस आपके इधर बहुत ज़्यादा होगा साढ़े पाँच सौ, छः सौ रुपये, इससे ज़्यादा का नहीं मिलेगा। तो इतना इसको आप स्टॉक करके रख सकते हो कि एक पैकेट आप अपने पास स्टॉक करके रख लो और इसको फिर एक पैकेट स्टॉक होने के बाद इसको जैसे ही ये ख़त्म हो जाए तो उसको आप रिफिल कर दो। फिर आपको एक एक महीने का, बीस पच्चीस दिन का, एक महीने का, डेढ़ महीने का, हो सकता है आपके इधर कम काम होता हो तो ज़्यादा का मिल, ज़्यादा समय मिल जाए, तो आपको इतना ज़्यादा समय मिल जाएगा कि आप नेक्स्ट टाइम जब बाजार जाओगे तो एक पैकेट एडवांस ले आओगे, तो ये आपका काम नहीं रुकने वाला। और मेरे हिसाब से अगर आपकी मेरे जितनी फोटो शॉप है मेरे जैसी, और या आप खोलना चाह रहे हो और मार्केट में काम है फोटोकॉपी का आपके एरिए में, फोटोकॉपी का काम हर किस एरिए में है। आप गली में भी खोल लो तो भी फोटोकॉपी हो जाएगी, मेन रोड पे खोल लो तो बहुत ज़्यादा चलेगी। तो ये मेरे हिसाब से बहुत अच्छी मशीन है आपके लिए, अगर आप काम शुरू भी करने जा रहे हो तो इस रेंज में, इस रेट में। मेरे पास, मैं आपको बता दूं, मेरे पास सबसे पहले एक मशीन थी canon की, जो मैंने अस्सी हज़ार रुपये की मंगवाई थी। तो वो मशीन बहुत अच्छी थी, मगर उसमें एक सबसे बड़ी कमी थी, वो ज़्यादातर लोगों के साथ आती ही है। अगर किसी का नुकसान होता है तो सबसे बड़ा मेजर नुकसान उसी वजह से, उसी कारण से होता है कि जब वो सर्विस पे आती थी तो मैं जब उसके इंजीनियर को कॉल करता था तो वो इंजीनियर मुझे तीन चार दिन का बोल के हफ्ते, दस दिन, पंद्रह दिन, कभी कभी एक एक डेढ़ डेढ़ महीने बाद आता था। तो मशीन में अगर कोई छोटी सी भी कमी होती है, जैसे इसमें है या किसी भी इलेक्ट्रिक मशीन में अगर थोड़ी सी कमी है, कमी है और वो कंटिन्यू चलती रहती है और अचानक से वो रुक जाती है हफ्ते दस दिन के लिए, पंद्रह दिन के लिए, तो उसमें फिर और भी इश्यूज आ जाते हैं, क्योंकि चूहे घुस जाते हैं, लेटरिन पेशाब कर देते हैं उसके अंदर, धूल डस्ट हो जाता है, और भी कारण होते हैं, तो रबड़ भी सूख जाती है चलते चलते जिस जगह, तो उसमें बड़ी बड़ी कमियाँ आ जाती है, तो मैं उस इसलिए नहीं चला पाया।